Hello friends, welcome to best English classes. मैं हूं प्रतीक तंवर और आज हम पढ़ रहे हैं william shakespeare का sonnet 18। William shakespeare ने 154 सॉनेट्स लिखे थे और उसमें से sonnet 18 सबसे फेमस सॉनेट्स में से एक है। इस सॉनेट के अंदर स्पीकर कह रहे हैं कि क्या उन्हें कंपेयर करना चाहिए एक यंग मैन को समर डे के साथ में। Shall I compare thee to a summer days. दोस्तों, वेस्टर्न वर्ल्ड के अंदर जो गर्मियां हैं उन्हें अच्छा माना जाता है क्योंकि वहाँ पे सर्दियों में बर्फ़ वगैरह पड़ती है तो लोग वेट करते हैं पूरे साल समर का। तो ये यहाँ पे कह रहे हैं कि क्या मुझे तुम्हें समर डे के साथ कंपेयर करना चाहिए। Thou art more lovely and more temperate. मैं तो ये नोटिस कर रहा हूँ कि जो तुम्हारी क्वालिटीज़ हैं वो समर डे से कहीं अच्छी हैं। Rough winds do shake the darling buds of May. जब तेज़ हवाएं आती हैं तो जो मई के महीने में लगने वाली छोटी-छोटी कलियां हैं वो हिल जाती हैं। And summer's lease hath all too short a date. वो यहाँ पे ये कह रहे हैं कि समर डे बदलता रहता है और इवेंचुअली जाके ख़त्म भी हो जाता है। अब हम देखेंगे इसका सेकंड क्वाट्रेन। फर्स्ट क्वाट्रेन के बाद, फर्स्ट फोर लाइंस के बाद अब सेकंड फोर लाइंस पे हम नज़र डालेंगे। Sometime too hot the eye of heaven shines and often is his gold complexion dimmed and every fair from fair sometimes decline by chance or nature's changing course untrimmed. ये कह रहा है कभी तो बहुत ज़्यादा गर्मी होती है, जैसे स्वर्ग चमक रहा हो, इतनी तेज़ गर्मी। अक्सर गोल्ड के कॉम्प्लेक्शन जैसे सोने का रंगत होती है वैसे मौसम डिम हो जाता है। मौसम बदलता रहता है और नेचर अपना कोर्स चेंज करता रहता है, वो लगातार बदलता रहता है। पर तुम्हारी जो क्वालिटीज़ हैं वो हमेशा जिंदा जिंदा रहेंगी। जब तक ये पोयम रहेगी तब तक लोग तुम्हें पढ़ते रहेंगे और तुम्हारी क्वालिटीज़ का गुणगान करते रहेंगे। अब हम आगे देखते हैं third quatrain. But thy eternal summer shall not fade. पर तुम्हारा जो समर है, मतलब जो तुम हो, तुम्हारी जो क्वालिटीज़ हैं इटर्नल यानी कभी ना ख़त्म होने वाली, वो कभी फेड नहीं होंगी। Nor lose possession of that fair thou est. ना ही तुम्हारा जो पजेशन है यानी जो तुम्हारे पास चीज़ें हैं वो कभी ख़त्म होंगी। Nor shall death brag thou wanderest in his shade when in eternal lines to time thou growest. ना ही कभी मृत्यु तुम्हें खींच पाएगी अपनी छाँव में। ये जो पोयम मैं लिख रहा हूँ, जो इटर्नल लाइंस हैं, उनमें तुम हमेशा ज़िंदा रहोगे।
अब यहाँ पर एक आयरनी दिखाई गई है, ये कोई एक्चुअल यंग मैन नहीं है जिसके इटर्नलाइज होने के बारे में बात हो रही है, बल्कि यहाँ पे पोएम के अंदर किसी भी यंग आदमी का डिस्क्रिप्शन है ही नहीं। ये तो समर डे का डिस्क्रिप्शन है जिसे युवा लोगों को आउटलिव करना है, उसे सरपास करना है। बाद में एक कपलेट और आता है, so long as man can breathe और आईज कैन सी, जब तक इंसान सांस ले सकते हैं और आंखें देख सकती हैं, so long lives this and this gives life to thee, तब तक ये ज़िंदा रहेगा और तुम्हें ज़िंदगी देता रहेगा। दोस्तों, इसमें टोटल 14 लाइंस थी, जिसे हम इंग्लिश सोनेट या शेक्सपियरियन सोनेट कहते हैं। आयम्बिक पेंटामीटर है, टोटल 3 क्वाट्रेन्स हैं और फिर एक कपलेट है। इसकी करेक्टरिस्टिक राइम स्कीम है A B A B C D C D E F E F G G. I hope ये सोनेट आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। जल्दी फिर मिलेंगे एक और टॉपिक के साथ। यदि ये मेरा छोटा सा प्रयास आपको पसंद आया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल बटन को टिक करें ताकि सभी नोटिफिकेशन आपको मिल पाएँ। इसे अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें। काम पसंद आया तो लाइक करें और कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक ज़रूर दें। साथ ही ये भी बताएं कि और ऐसे कौन से टॉपिक्स हैं जिनकी हिंदी आप मुझसे चाहते हैं। जल्दी फिर मिलेंगे एक और टॉपिक के साथ। Thank you so much.